हेलो दोस्तों, मेरे YouTube channel science academy hub पर आपका स्वागत है। और दोस्तों, साइंस की क्लास चल रही थी हमारी, वर्गीकरण क्लासिफिकेशन, जीव विज्ञान का क्लासिफिकेशन चल रहा था। तो उसमें हम स्टार्ट करते हैं आज, यानी या तो हम बॉटनी से भी कर सकते हैं या फिर जूलॉजी से, यानी दो पार्ट देखे थे हमने, इनमें से कोई सा भी एक पार्ट से हम स्टार्ट कर सकते हैं पहले। तो हम सबसे पहले जूलॉजी वाला पार्ट स्टार्ट करते हैं। सही, जूलॉजी के अंदर हम सबसे पहले हम कोशिका देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे सेल, कोशिका। सबसे पहले हम देखेंगे कोशिका। तो कोशिका, तो कोशिका क्या है? कोशिका क्या है? यानी जीवों की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है। सही, कार्यात्मक इकाई है ये कोशिका। कोई एक कोशिका से ही जीव बनते हैं, इस कोशिका से ही जीव बन जाते हैं। तो ये संरचनात्मक कार्यात्मक इकाई होती है। अब देखते हैं कोशिका के अध्ययन को क्या बोलते हैं। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी बोलते हैं। इसके अध्ययन को साइटोलॉजी। और खोज किसने की थी कोशिका की? कोशिका की खोज की थी सोलह सौ पैंसठ ईस्वी के अंदर। किसमें? सोलह सौ पैंसठ में एक ब्रिटिश वनस्पति वैज्ञानिक था, यानी बॉटनिकल था, जो कि कौन था? Robert Hooke. खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने। सही। और सर्वप्रथम जीवित कोशिका को, यानी सर्वप्रथम जीवित कोशिका को एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक ने जीवित कोशिका की खोज एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक ने की थी। तो आप लिख देता हूँ मैं, एंटोनी वोन ल्यूवेन होक ने सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज की थी। इसने कब की थी? सोलह सौ चौहत्तर में। और कोशिका का सिद्धांत किसने दिया? यानी हम जैसे कोशिका पढ़ रहे थे, कोशिका के अध्ययन को हम साइटोलॉजी बोलते हैं। खोज किसने की कोशिका की? रॉबर्ट हुक ने। और सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज एंटोनी वॉन ल्यूवेन हुक ने। अब सिद्धांत का की बारी आती है, तो सिद्धांत किसने दिया? सिद्धांत स्लाइडेन एंड स्वान ने दिया। इसके अंदर स्लाइडेन है ना, स्लाइडेन बोटनिकल वैज्ञानिक थे, यानी बॉटनिकल साइंटिस्ट थे। स्लाइडेन वनस्पति विज्ञान थे, वनस्पति वैज्ञानिक थे। और स्वान प्राणी वैज्ञानिक थे, स्वान एक प्राणी वैज्ञानिक थे, सही। तो इन्होंने स्लाइडेन ने कहा कि पादप सूक्ष्म कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। और स्वान, स्वान ने भी कहा कि जंतुओं का शरीर भी सूक्ष्म कोशिकाओं से बनकर बना होता है, सूक्ष्म कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, सही। सूक्ष्म कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। अब आगे देखते हैं वो कैसे होता है। एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझाता हूँ, अभी देखो। चलो अब देखते हैं कि वो सिद्धांत क्या थे जो स्लाइडेन ने स्वान ने दिया, कि उन्होंने बताया कि शरीर जैसे पादप, पादप सूक्ष्म कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, सही। और स्वान ने भी कहा कि जंतु है ना वो सूक्ष्म कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। तो अब देखते हैं आगे, जैसे हमारे मकान है, घर है, तो घर को बनाने के लिए सर्वप्रथम क्या करते हैं? ईंट, ईंटों का प्रयोग करते हैं, सही। वैसे ही पादप शरीर या जंतु शरीर बनाने के लिए सर्वप्रथम सूक्ष्म कोशिकाओं का उपयोग होता है, सही। फिर ईंट से क्या बनती है? दीवार बनती है। तो कोशिकाओं से क्या बनेगा? कोशिकाओं से टिश्यू, ऊतक। दीवार से क्या बनेगा? एक कमरा बनेगा। और ऊतक से क्या बनेगा? अंग बनेगा। यानी कोशिकाओं का समूह मिलकर ऊतक बनाता है, ऊतकों का समूह मिलकर अंग बनाता है, और अंग का समूह मिलकर, जैसे कमरा है, कमरे मिलकर क्या बनाएंगे? घर बनाएंगे ना, मकान। वैसे ही अंग है, वो अंग मिलकर क्या बनाएंगे? हमारा शरीर, सही। इस प्रकार ये है, जैसे सही, जैसे ईंट से दीवार बन गई, दीवार से कमरा बन जाता है, कमरे से घर बन जाता है। वैसे ही कोशिका है, यानी स्लाइडन स्वान का सिद्धांत यही बताता है कि सूक्ष्म कोशिकाओं के समूह से ऊतक बन गए, ऊतकों से अंग, अंग से शरीर। चलो अब आगे देखते हैं। अब आगे देखते हैं कि कौन सी कोशिका सबसे बड़ी है और कौन सी कोशिका सबसे छोटी है। मानव के अंदर भी देखेंगे कि कौन सी कोशिका छोटी है, कौन सी कोशिका बड़ी है। चलो देखते हैं, पहले ओवरऑल की बात कर लेते हैं, मानव की बाद में करते हैं, पहले ओवरऑल की, यानी सबसे सबसे बड़ी कोशिका देखते हैं। क्या है सबसे बड़ी कोशिका और सबसे छोटी कोशिका। सही, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, शुतुरमुर्ग का अंडा ये सबसे बड़ी कोशिका है, शुतुरमुर्ग का अंडा होता है वो। और सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी जीवित कोशिका कौन सी है? माइकोप्लाज्म। सही। अब हम बात करते हैं मानव के अंदर कि मानव में कौन सी सबसे बड़ी कोशिका है, सबसे बड़ा यानी मानव के अंदर सबसे बड़ा देखते हैं, सबसे बड़ा कोशिका कौन सी है? ओवम। मानव के अंदर ओवम सबसे बड़ी कोशिका। और सबसे छोटा स्पर्म क्या है? स्पर्म। मानव के अंदर सबसे बड़ी अंडाणु की जाता है कोशिका और सबसे छोटा ये शुक्राणु कोशिका, ये हो गया। सही। अब देखते हैं सबसे लंबी कोशिका, एक तो छोटा बड़ा होता है, एक लंबी, जैसे कुतुब मीनार है तो कुतुब मीनार वो लंबा है, ना तो छोटा ना बड़ा, यानी लंबा है वो। सही। तो लंबी लंबी कोशिका, लंबी कोशिका कहाँ पर होती है? ब्रेन में। क्या बोलते हैं? न्यूरॉन, तंत्रिका। तो ये हो गया ब्रेन। सही। अब देखते हैं यानी कोशिका विभाजन किसमें सबसे ज़्यादा होता है और किसमें सबसे कम, विभाजन या पुनर्निर्माण। देखो लीवर, लीवर और एक ब्रेन, सही। लीवर में सबसे ज़्यादा कोशिका विभाजन होता है और ब्रेन में सबसे कम, यानी कि मानो तो होता ही नहीं है, नगण्य होता ही नहीं है इसमें। यदि लीवर में कुछ हो जाता है हमारे घाव वाव तो वो जल्दी ठीक हो जाते हैं। यदि मस्तिष्क में यानी ब्रेन के अंदर हो गया ना तो ऐसे मान लो होगा ही नहीं, यानी तो जल्दी से ठीक भी नहीं होगा, मतलब होता ही नहीं है। और लीवर में यदि कुछ हो जाता है, घाव हो जाते हैं हमारे, तो वो जल्दी ठीक हो जाते हैं। सही, तो विभाजन लीवर में होगा सबसे ज़्यादा। अब देखते हैं यानी साइटोलॉजी कोशिका विज्ञान। साइटोलॉजी कोशिका विज्ञान यानी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत कोशिकाओं, जिसके अंतर्गत कोशिकाओं और उसके अंदर की, इस कोशिकाओं के अंदर की वस्तुओं की रचना एवं कार्य की का अध्ययन किया जाता है। सही। अब देखते हैं कोशिकाएं। कोशिका होती है एक कोशिकी भी होती है, एक कोशिकीय यानी एक कोशिकीय जीव भी होते हैं और एक होता है बहुकोशिकीय, बहुकोशिकीय जीव। सही। एक कोशिकीय जीव का मतलब यानी किसी जीव में एक कोशिका, किसी जीव में एक कोशिका हो सकती है और सभी जैव प्रक्रम एक ही कोशिका द्वारा संपादित होता है, यानी सभी जैव प्रक्रम एक सेल के द्वारा, एक कोशिका के द्वारा संपादित होता है। और बहुकोशिकीय जीव में, जीव में क्या होता है कि अनेक कोशिकाएं मिलकर, यानी इसमें अनेक कोशिकाएं, अनेक कोशिकाएं मिलकर विभिन्न का यानी अलग-अलग कार्य संपादित करती है, अलग-अलग कार्य करती है। जैसे इसमें अमीबा, पैरामीशियम तथा जीवाणु, जीवों, जीवों का शरीर केवल एक कोशिका का बना होता है, यानी अमीबा हो गया, पैरामीशियम और जीवाणु, यानी एक जीवाणु का शरीर केवल एक कोशिका का बना होता है, एक कोशिका जीव हो गए। और दूसरी, और ये मानव के अंदर शरीर, शरीर में लाखों की संख्या में कोशिकाएं पाई जाती हैं, वो बहुकोशिकीय जीव यानी मानव हो गया। सही।
चलो अब आगे अगले लेक्चर में देखेंगे, आगे कोशिका पढ़ेंगे। थैंक्स एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।